हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका remedies and recipes for you में। दोस्तों, अंकुरित अनाज बिल्कुल भी बारिश में नहीं खाना चाहिए। इसका कारण क्या है मैं आपको आज इस video में बताने वाली हूँ, तो बने रहिएगा video में अंत तक। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, दरअसल बरसात के दिनों में फूड पॉइजनिंग और पेट खराब होने की समस्या सबसे ज़्यादा होती है। इसका सबसे बड़ा कारण है पानी या अन्य खाद्य पदार्थों में मौजूद बैक्टीरिया के कारण होने वाला संक्रमण, जो आपके पेट को न सिर्फ खराब करता है बल्कि उल्टी और दस्त जैसी समस्याओं को जन्म देकर आपके लिए बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। डाइटिशियन भी बारिश के मौसम में अंकुरित अनाज न खाने की सलाह देते हैं, जिसका पहला कारण है कि इन्हें ज़्यादा समय तक पानी में भिगोया जाता है और उससे भी अधिक समय तक इसमें नमी बनी रहती है। ऐसे में इनमें खतरनाक बैक्टीरिया होने का खतरा और भी बढ़ जाता है। एक कारण यह है कि इसमें फाइबर की मात्रा अत्यधिक होती है, जो मोशन होने में सहायक होते हैं। ऐसे में यह डायरिया जैसी समस्या का कारण भी बन सकता है, जिससे शरीर में पानी एवं पोषक तत्वों की कमी हो सकती है। दोस्तों, अगर आप बरसात के मौसम में अंकुरित अनाज खाना ही चाहते हैं तो इन्हें अच्छी तरह उबालकर ताज़ा रहते ही इसका प्रयोग कर लें, ताकि यह आपको हानि ना पहुंचा सके। यदि अंकुरित अनाज खाने से फूड पॉइजनिंग होता है तो पेट में मरोड़, उल्टी, डायरिया जैसे लक्षण 12 से 72 घंटे के बीच नज़र आ सकते हैं। अतः बारिश के मौसम में Sprouts को पकाकर खाने की सलाह एक्सपर्ट भी देते हैं। दोस्तों, I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो। अगर आपको ये video थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।